मैं नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य के आज की कड़ी में। हम लोग पढ़ रहे हैं एक कहानी, यह भी आत्मकथा लेखिका मन्नू भंडारी। तो इस आत्मकथा को हम देखेंगे आज, चौदहवां भाग देखेंगे। इससे पहले तेरह भाग हो चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं क्रमबद्ध तरीके से। ठीक, तो आगे देखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी का समय। मन्नू भंडारी जी कहती हैं, मन्नू भंडारी का जो आत्मकथा है एक कहानी अभी नेट जेआरएफ के सिलेबस में लगा हुआ है और हिंदी साहित्य टीजीटी पीजीटी असिस्टेंट प्रोफेसर सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है और नेट के लिए तो मेन हम लोग पढ़ ही रहे हैं। साहित्य अकादमी का कोई कार्यक्रम चल रहा था, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी की बात है और हमें सूचना मिली कि इंदिरा गांधी के अंगरक्षकों में से ही किसी ने उन पर गोलियां चलाई और उन्हें तुरंत मेडिकल इंस्टीट्यूट ले जाया गया है। मृत्यु की सूचना तो शाम को मिली थी, पर उस बीच दुख और आक्रोश में लिपटी तरह तरह की अफवाहें। कितनी बार आगाह किया गया था कि ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद माहौल अच्छा नहीं है। जो अकाल तख्त हुआ था, मतलब उसमें सिखों, काफ़ी सिख मारे गए थे ऑपरेशन ब्लू स्टार में। अकाल तख्त में जो आतंकवादी घुस आए थे, आतंकवादी का मतलब कि वहीं सिख, मतलब वहीं सब विरोधी। कम से कम पर्सनल सिक्योरिटी में से तो सरदारों को हटा दीजिए, पर उनका एक ही जवाब रहता था कि नहीं, ना तो मैं किसी पर अविश्वास करूंगी, ना ही इस तरह कोई भेदभाव करूंगी। यानी कि काफ़ी सरदार लोग मारे गए थे तो सरदारों में आक्रोश था सिखों में। फिर भी सिक्योरिटी में उनको मतलब सुझाव दिया गया कि सिक्योरिटी से सरदारों को हटा दीजिए, मतलब अपने सिक्योरिटी से सरदारों को हटा दीजिए, उनकी ड्यूटी और जगह लगा दीजिए दूर। लेकिन वह नहीं मानी, तो इंदिरा गांधी नहीं मानी कि नहीं, अविश्वास नहीं, नहीं, नहीं करूँगी, न ही इस तरह कोई भेदभाव करूँगी। मिल गया विश्वास का फल, राजनीति का खेल, जो न जो न कराए सो थोड़ा। अपनी राजनीति का मोहरा बनाकर जिस भिंडरवाला को इंदिरा गांधी ने खड़ा किया, भिंडरवाला को अपनी राजनीति का मोहरा बनाकर जिस भिंडरवाला को इंदिरा गांधी ने खड़ा किया, उसी के लोगों ने उन्हें हमेशा के लिए लिटा दिया। तरह तरह की टिप्पणियां, अफवाहें, आशंकाएं, यानी कि ब्लू स्टार चला के तो भिंडरवाला के ऊपर इन्होंने वाहवाही लूटी, लेकिन क्या हुआ कि उन्हीं के अंगरक्षकों ने आ, क्या किया कि इनको लिटा दिया, यानी कि इनको गोलियां दाग दी। शाम को मृत्यु की सूचना मिलते ही आशंकाओं के हकीकत में बदलते ही शुरू हुए दंगे, जिन्होंने दूसरे दिन तो भयंकर रूप धारण कर लिया। मारने मरने वालों में कोई, मारने मरने वाले कोई पर झेला तो न जाने कितने बेगुनाहों ने। सही बात है, मतलब मारा कोई, लेकिन इसका जो दर्द है उसके चपेट में पता नहीं कितने अनजाने बेगुनाह लोग आ गए थे। अगले दिन शहर में कर्फ्यू लग गया। एक दिन बाद ही मेरी एक समाज सेवी मित्र रेणुका मिश्रा का फ़ोन आया कि कुछ लोगों को और खाने का सामान जितना भी हो हो सके इकट्ठा करके तैयार रहिए। मतलब रेणुका मिश्रा का फ़ोन आया कि कुछ लोगों को और खाने का जितना सामान भी हो सके इकट्ठा करके तैयार रहिए, त्रिलोकपुरी जाना है। कर्फ्यू पास और कुछ डॉक्टरों का डॉक्टरों का प्रबंध उन लोगों ने कर लिया है। कर्फ्यू पास मतलब कर्फ्यू में पास जाने के लिए पास रहेगा तो फिर आपको नहीं मारा पीटा जाएगा। त्रिलोकपुरी थाने के सामने बड़े से मैदान में सारी रात कांपते थरथराते लोगों का हुजूम बैठा था। आ, कल रात त्रिलोकपुरी में जो कुछ भी हुआ उस पर बर्बर कांड की गवाही देता था देता सा। खून में सने घायल अधजले लोगों को तो मैं देख भी नहीं सकती थी, सो हम तीन चार लोगों ने जिम्मा लिया कि चाय बनाने का। थाने के पीछे कुछ पत्थर जोड़कर चूल्हा बनाया, ढेर सारी लकड़ियाँ जलाई और थाने से ही मिले एक बड़े भगोने में पानी चढ़ा दिया। तभी ध्यान गया कि साथ आए सामान में चीनी और चाय की पत्ती तो है, पर दूध के डिब्बे तो है ही नहीं। अब अब क्या हो, चीनी चाय की पत्ती है। घायलों के लिए जैसे तुरंत मेडिकल एड जरूरी थी, वैसे ही बचे हुए लोगों के लिए जिन्होंने पूरी रात खुले मैदान में काटी थी, चाय जरूरी थी, पर दूध बिना दूध का बना देती क्या हो जाता, जब जान बचानी है। तभी थाने के किसी सिपाही ने बताया कि पास में ही खटाल जहाँ गाय भैंसें रखी जाती हैं, जिनको दूह कर सारे शहर में बेचा भेजा जाता है तो है। कर्फ्यू की वजह से दूध भी सारा यहीं पड़ा होगा, पर वे लोग देंगे नहीं, क्योंकि मार काट करने वाले भी तो यहीं लोग हैं। मांगने पर दूध की जगह डंडे न जमा दे दो चार। अजीब विडम्बना थे कि एक ओर दहशत भरे चेहरे, भूख प्यास से कुम्हलाए हुए, और दूसरी ओर बर्बाद होते दूध की टंकियाँ। जो भी होगा देखा जाएगा, एक बार जाकर मांगने में क्या हर्ज। तभी एक पुलिस वाले ने ही सुझाया कि आप लोग जाइए, आपको शायद दे देंगे, और तो औरत को कुछ भी नहीं कहेंगे। सुनते ही मैं एक छात्रा के साथ गाड़ी लेकर वहाँ पहुँची। पहले गाड़ी में से झाँक कर देखा, सामने एक तख्त पर दूध की टंकियाँ जमा रखी थी, यानी कि वहीं बल्टा उल्टा जिसमें दूध रखते हैं। कुछ दूर पर एक खटिया पर तीन लोग बैठे थे, शायद चुपचाप ही थे। हिम्मत करके हम दोनों उतरी, इनकी छात्रा और ये, और उतरी और अपनी मांग रख दी। पाँच लीटर दूध मिलेगा? ऊपर से नीचे तक हमें अपनी तीखी नज़रों से देखा, परखा, फिर एक सूखा सा प्रश्न, किस लिए? प्रश्न चाहे बेहद रुखाई से पूछा गया था, पर उसमें खतरे जैसी कोई बात नहीं लगी। तो मैंने साफ साफ बात कही, आप भी जानते हैं कि किस आ, किस लिए चाहिए। जो हुआ है सो हुआ, पर अब यह इंसानियत का तगाजा है कि इन लोगों की मदद की जाए। कुछ क्षणों की चुप्पी, बिना शब्दों के आंखों ही आंखों में तीनों में कुछ वार्तालाप हो रहा था या बोलने वाला अपनी किसी भीतरी दुविधा से उबर रहा था, समझ पाना मुश्किल था। बेहद ठंडे स्वर में उसने कहा, ठीक है ले जाइए। स्वर में और चाहे स्वर में और चाहे जो हो, बर्बाद जाते दूध में से पाँच लीटर दूध बिक जाने की खुशी कतई नहीं थी। उठकर वह तख्त की तरफ बढ़ा तो एकाएक हमें ध्यान आया कि दूध लेने के लिए हमारे पास कोई बर्तन तो है नहीं। एक तो वहाँ कोई बर्तन था नहीं, दूसरे हड़बड़ाहट में हमें मांगने का भी ख्याल नहीं रहा।
सो अपनी मांग को थोड़ा और आगे सरकाते हुए कहा, थोड़ी देर के लिए अपनी यह टंकी हमें दे दीजिए, इसके बदले में भी आप रुपया रख लीजिए, काम खत्म होते ही हम टंकी लौटा आ जाएँगे। उसके बढ़ते कदम ठिठक गए, माथे पर तीन सिलवटें उभर आई। मुझे लगा इसी की आड़ में यह मना कर देगा, पर नहीं, वह आगे बढ़ा और बिना नापे तौले एक छोटी टंकी हमारी ओर बढ़ा दी। हमारा काम तो कुछ पाँच लीटर से चल जाएगा, ले जाइए, बच्चों बच्चों का काम आएगा। इतना सुनते ही मेरे साथ वाली लड़की तो टंकी लेकर गाड़ी की ओर लपक ली। मैं हिसाब करने के लिए पर्स खोलकर वहीं खड़ी थी। कुछ पूछती इसके पहले ही हाथ से नकार का इशारा करते हुए बोला, वह बोला, रहने दीजिए, रहने दीजिए, यह मत समझिए कि हम इंसान नहीं हैं, इंसान तो हम भी हैं। पर अपने आप को रोक पाना मेरे लिए संभव नहीं रहा। इस पर की डोर पकड़कर पूछी बैठी, अच्छा बताइए कि कल यहाँ हुआ क्या, क्यों इतनी बर्बरता से? मत पूछिए सब, वरना फिर अभी। सारा उदारता और मानवीयता को दरकिनार कर एकाएक वह भभक उठा। गुस्से से उसकी आँखें सुलग उठी। पूछिए इनसे कि क्या करते रहे ये लोग, सारी रात भांगड़े हुए, शराबें उड़ी, दिए जले हैं, आतिशबाजी होती रही। हमारी माँ को धोखे से मारकर ऐसा जश्न मनाया है कि इन लोगों ने तो साहब हमारी रगों में भी पानी तो नहीं ही नहीं ही बहता। बर्दाश्त से बाहर हो गई तो आ गए गाँव से सारे लोग और ठिकाने लगा दिया। यही होना था इन लोगों के साथ। एकाएक ही उसके चेहरे पर क्रोध और घृणा से लिपटी अजीब बर्बरता फैल गई। मैं भी लौट पड़ी और गाड़ी के चलते ही वह चाहे पीछे छूट गया, पर रंग और भाव बदलता उसका चेहरा, उसकी सुलगती हुई आँखें मेरी पीठ पर चिपकी चली आई और जब तक पानी नहीं खौल गए एक अजीब सा द्वंद्व मेरे मन में खौलता रहा। याद आई मृत्यु की सूचना मिलने वाली रात। कमला नगर से मेरी एक मित्र का फोन आया, मन्नू दी जानती हैं, मृत्यु की सूचना मिलने के दो तीन घंटे बाद सरदारों के दो तीन लड़के सड़क पर उछल उछल कर चिल्ला रहे थे, कुत्ती ने गड्डी ते चढ़ा दित्ता, कुत्ती ने गड्डी, मतलब पंजाबी भाषा, कुत्ती ने गड्डी ते चढ़ा दित्ता, कुत्ती ने गुड्डी ते। चाय से भरी बड़ी सी एल्युमिनियम की केतली मेरे हाथ में थी और मेरे साथ एक लड़की ने अपनी चुन्नी में खाने की कुछ चीज़ें भर रखी थी और हम एक एक के पास जाकर बांट रहे थे। थोड़ी देर में से एक बुजुर्ग से सरदार जी के सामने खड़ी थी। सिर के खुले सफ़ेद बाल, कुर्ते के खुले बटनों से झाँकते छाती के सफ़ेद बाल, बिल्कुल भावहीन पथराए चेहरा, पास में तीन औरतें और कुछ छोटे छोटे बच्चे। सरदार जी कुछ बर्तन हो तो दीजिए, मैं चाय देती हूँ। न कोई उत्तर, न चेहरे पर कोई भाव। मैंने अपनी बात दोहराई, चाय लीजिए सरदार जी, थोड़ा सुकून पहुँचेगा। सुकून? तुम चाय से सुकून देने आई हो बिब्बी? अरे जिस बाप की आँखों के सामने उसके तीन तीन जवान बेटों को सांपों से बाँध कर जिंदा जला दिया गया हो, उसे तुम्हारी चाय सुकून देगी? चेहरे पर न कोई दहशत, न दुख का भाव, वहीं पथराए चेहरा। और उस पथराए चेहरे ने मुझे भी पत्थर का बना दिया, बिल्कुल जड़। न चाय देते बन रहा था, न जवाब देते। जवाब तो इस बात का हो भी क्या सकता था, ऐसी भयंकर त्रासदी।
तुम ही बताओ बीबी, कितनी बार हम उजड़ेंगे और कितनी बार बसेंगे? एक बार पंजाब से लूट पीट कर आया था, तब ये बच्चे छोटे छोटे थे, पर उस समय मेरी बाहों में ज़ोर था बीबी। खूब मेहनत मजदूरी की, बच्चों को पढ़ाया लिखाया, शादी ब्याह किए, काम धंधे से लगाया। अब आज इन तीन बेवाओं और उनके छोटे छोटे बच्चों को कौन पालेगा, कैसे बड़े होंगे? अब तो इन बाजुओं में ज़ोर भी नहीं रहा। और कोहनी मोड़कर उसने अपनी बाह उठाई, लगा कभी बाहें ज़रूर गठीली रही होंगी और इस तरह उठाने पर उनमें मछलियाँ उभर आती होंगी। आज तो वहाँ मांस झूल रहा है। पर न उसकी आँखों में कोई आँसू था, न चेहरे पर कोई दहशत, सिर्फ एक प्रश्न था और फिर तो लगा जैसे उसका पूरा वजूद ही एक प्रश्न में बदल गया, कितनी बार उजड़ेंगे और कितनी बार बसेंगे। शाम को घर लौटे लौटते समय न लोगों की बातें मेरे जहन में उतर रही थी और न वहाँ के काम और हालात के ब्यौरे। उस दिन सुना निहायत एक नया नारा, हिंदू मुस्लिम भाई भाई, सिखों की अब करो सफाई, जिसने काफ़ी देर तक हम लोगों को चमत्कृत रखा था, धुंधला गया। बस मन में अगर कुछ अटक कर रह गया तो सरदार जी का वो पथराया हुआ चेहरा जिस पर एक अनुत्तरित प्रश्न टंगा हुआ था और कभी कभी उस चेहरे को काटती हुई क्रोध में धधकती ग्वाले की सुर्ख आँखों से बरसता ये प्रश्न, धोखे से हमारी माँ को मारकर ऐसा जश्न मनाएँगे, ऐसा जश्न? यदि दिल दहला देने वाली यातना उसका प्रश्न, उनका वह पथराया चेहरा मेरे मन में खुदा हुआ है, जिसे मैं शायद कभी भी नहीं भूल पाऊँगी, तो क्यों ग्वाले का आक्रोश और सुलगती आँखें भी मुझे कभी कभी याद आ जाती हैं। नया तो मैं कुछ लिख नहीं पा रही थी, इसलिए एक बार मैंने इस प्रसंग को ही हंस में छपने के लिए दिया। यह छपा और प्रतिक्रिया में आए दो पत्रों ने मेरी भी बड़ी लानत गलामत की, लानत मलामत भी की। पढ़ते ही लगा कि लो बरसों बाद तो कुछ छपा सो भी पिटने के लिए। पाठकों को लगा था कि मैं जैसे परोक्ष रूप से दंगों का समर्थन ही कर रही हूँ। दंगों का समर्थन, सरदारों पर जैसे बर्बर अत्याचार हुए उसका समर्थन। आज लिखते समय जब यह प्रसंग आया तो प्रतिक्रिया में छपे हुए पत्र भी दिमाग में कौंधे और लगा कि इस समय तो जरूर मुझे अपना पक्ष स्पष्ट कर देना चाहिए। उन दंगों में सरदारों के साथ जैसे जैसे अमानवीय और दिल दहला देने वाले अत्याचार हुए थे, एक का हवाला तो मैंने खुद ही दिया है। कोई भी संवेदनशील व्यक्ति उसका समर्थन कर सकता है भला? नहीं कर सकता। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहने को तैयार हूँ कि समर्थन करने वाला व्यक्ति अपने को मनुष्य कहने का अधिकार भी रखता है क्या? नहीं रखता। लेकिन सबके बावजूद इन सारी घटना को उसके पूरे परिचय परिप्रेक्ष्य में रखकर उसके सारे संदर्भों के साथ समझना चाहती थी। यह तो जग जाहिर है कि इंदिरा गांधी की मृत्यु पर बहुत से सरदारों ने खुशियाँ मनाई थी। टीवी में लोगों ने खालिस्तान के सूत्रधार जगजीत सिंह को शैंपेन की बोतल खोलकर मिठाइयाँ बांटकर जश्न मनाते भी जरूर देखा होगा। मैंने खुद इस दृश्य को देखा था। उससे कुछ साल पहले पूरा पंजाब खालिस्तानी आतंकवादियों के जोर जुल्म से किस तरह त्रस्त रहा था। हिंदुओं के साथ कैसे कैसे अत्याचार हुए, बस से लोगों को उतारा और हिंदुओं को अलग करके गोलियों से भून दिया, शाखा के इक्कीस लोगों को गोलियों से भून दिया। ये और ऐसी ही अनेक बातों का असर हिंदुओं के मन में जरूर कहीं ना कहीं रहा होगा, जिसने जश्न मनाने वाली खबरों और दृश्यों के साथ मिलकर इतना उग्र रूप धारण कर लिया। और फिर सरकार की सह कांग्रेस तो खुद यह सब करवा रही थी।
सरकार का काम तो होता है अमन और चैन के लिए सख्त से सख्त कदम उठाए, पर यहाँ तो कहीं कहीं सरकार की ओर से ही मिट्टी के तेल के कनस्तर बांटे जा रहे थे आग लगाने के लिए। तब इधर इंदिरा के मारने के संकल्प के पीछे सरदारों का रोष, उनका पवित्र स्वर्ण मंदिर और उस पर इंदिरा गांधी का ऑपरेशन ब्लू स्टार उन्हें आहत और कुपित करने के लिए काफ़ी था। पर अब इंदिरा गांधी भी करे तो क्या करे, उसी पवित्र मंदिर में अपने पूरे असलाह के साथ भिंडरवाला अपना खालिस्तानी आंदोलन चला रहा था। अब इस आंदोलन को कुचलने के लिए इंदिरा गांधी को कुछ तो करना ही था, पर प्रश्न तो यह उठता है कि भिंडरवाला को अकालियों के खिलाफ तैयार किसने किया था? भिंडरवाला को अकालियों के खिलाफ किसने तैयार किया था? इंदिरा जी ने ही तो, मतलब उनका ही हथियार उन्हीं पे उल्टा पड़ा। और यह सारा खेल तो राजनीति का है। कुछ लोग जिसके शिकार होते हैं और मारे जाते हैं हजारों हजार निहायत निरीह, निर्दोष और बेगुनाह लोग। इसी तरह अफगानिस्तान में रूस के खिलाफ अमेरिका ने क्या हुआ था कि इसी तरह अफगानिस्तान में रूस के खिलाफ अमेरिका ने तालिबान को तैयार नहीं किया था, पर शत्रु को परास्त करने के लिए चली राजनीति की यह चाल जब उल्टी पड़ जाती है, जब अमेरिका खुद इसका मतलब उसके ऊपर ही अटैक हो जाता है, उल्टी पड़ जाती है, तो उलट कर आपको ही धाराशाही कर देती है। इंदिरा गांधी और अमेरिका दोनों ही इसके जीते जागते उदाहरण हैं। जैसा कि कितना बढ़िया एग्जाम्पल है, इंदिरा गांधी ने जिसे तैयार किया उसी के चलते वो मारी गई, अमेरिका ने जिसे तैयार किया उसी ने उसके ऊपर अटैक किया। ग्यारह सितंबर उस भयंकर त्रासदी को अमेरिका कभी भूल पाएगा क्या? आज भी उन्हें उस या उससे भी भयंकर त्रासदी की पुनरावृत्ति की धमकियाँ तब तब जब तब मिलती ही रहती हैं। कहना मैं सिर्फ यह चाहती हूँ कि ऐसी घटनाओं में कई बार कड़ियाँ एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं। एक कड़ी का जिक्र करते समय दूसरी कड़ी पर उंगली रख दी जाए तो उसे उसी संदर्भ में देखा समझा जाना चाहिए। सन उन्नीस सौ चौरासी नवंबर में ही मुझे कोलोन जर्मनी से एक निमंत्रण मिला साउथ ईस्ट एशिया की लेखिकाओं के सम्मेलन में शिरकत करने के लिए। जर्मनी। मैं हैरान से ज़्यादा परेशान, क्योंकि विदेश जाने का मुझे कतई कोई शौक़ नहीं था, न ही आज है। पर राजेंद्र ने हाँ फूँक कर मुझे भेजा और यह जानकर कि मीनाक्षी पुरी वहीं रेडियो में कार्यरत है और मुझे खुशी खुशी अपने ही घर ठहराएंगे। मीनाक्षी पुरी, मीनाक्षी पुरी, यह भी याद रखिए, मीनाक्षी पुरी। अंततः मैं राजी हो गई, राजी भी हो गई। इतना ही नहीं, राजेंद्र ने साहित्य अकादमी और आई सी सी आर से लिखा पढ़ी करके इस यात्रा में तीन चार स्थान और जुड़वा दिए, जैसे कि वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी, पेरिस फ्रांस की राजधानी और आपका इंग्लैंड का लंदन। ब्रुसेल्स में नीरा और आनंद थे ही, ब्रुसेल्स में नीरा और आनंद थे ही, सो मैंने अपनी यात्रा वहीं से शुरू की। स्थानों का चुनाव मैंने इसी आधार पर किया था कि वहाँ कोई ना कोई ऐसा परिचित व्यक्ति रहता हो जहाँ मैं सुविधा से ठहर सकूँ। वैसे तीनों ही जगह सांस्कृतिक साहित्यिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण थी ही, क्योंकि बाहर जाकर होटल में ठहरना तो मेरे लिए संभव ही नहीं था। कारण भाषा की समस्या और मेरा शुद्ध शाकाहारी होना। घबराइए नहीं, यहाँ मैं अपना यात्रा वृत्तांत नहीं लिखने जा रही जिसका आजकल बड़ा चलन है हमारे यहाँ। मैं तो सिर्फ उन दो तीन बातों का उल्लेख करूँगी जिन्होंने मुझे उस समय ज़रूर थोड़ा उद्वेलित किया था।
पहली और सबसे प्रमुख बात तो यह है कि दूसरे देशों में हमारे देश की छवि का इतना नकारात्मक पक्ष क्यों अंकित है। मैं यहाँ से गई उससे काफ़ी पहले ही यहाँ के हिंदू सिख दंगों पर पूरी तरह नियंत्रण कर लिया गया था। हाँ, सिखों के मनों में पड़ी दरारों को भरने में तो बहुत समय लगा था, जो बहुत स्वाभाविक भी है। पर आश्चर्य तो मुझे इस बात का हुआ कि कोलोन के टीवी अभी भी वे दृश्य दिखाए जा रहे थे, जलते हुए ट्रकें, दुकानें, गुरुद्वारे। इतना ही नहीं बल्कि एक साक्षात्कार में मुझसे यह भी पूछा गया कि अहिंसा का पाठ पढ़ाने वाले देश भारत में ऐसी बर्बर हिंसा। इसमें तो कोई संदेह नहीं कि बर्बर हिंसा हुई तो थी। हिंसा का बर्बरतम रूप हमेशा ऐसे दंगों में ही तो देखने को मिलता है। लेकिन इस बार वह एक घटना विशेष प्रतिक्रिया के रूप में हुई थी। जो भी हो, जवाब तो मुझे देना ही था, सो मैंने दिया। जहाँ तक याद है काफ़ी ठीक ठाक ही दिया, पर अंत में एक प्रश्न मैंने भी अपनी ओर से जो जड़ दिया। कुछ हँसते हुए मैंने पूछा, जिस देश में नाजियों द्वारा लंबे समय तक चलने वाली गैस चैम्बरों की निहायत क्रूर, अमानवीय और बर्बर हिंसा का इतिहास दबा पड़ा हो, वहाँ मुझसे यह प्रश्न पूछा जा रहा है। कहा तो 2000 लोगों की हत्या और कहाँ 60 लाख लोगों जिंदा दफना दिए गए दिया जाना, कहाँ पाँच सात दिन तक चलने वाले दंगे और कहाँ दो तीन साल तक चलने वाला यह बर्बर नरसंहार। और दंगे समाप्त हो जाने के बाद दंगा पीड़ितों की मदद के लिए जुटने वाले लोग भी तो इसी देश के थे। मेरा अभिप्राय न तो यहाँ से कुछ हुआ उसका समर्थन करना था, न उसे ढकना, क्योंकि आ, लेकिन क्योंकि बात देश की छवि की थी तो उसे बचाने के लिए मेरे पास एक ही तरीका बचा था। उन्होंने आरोप कि जो गेंद बड़े ताकत के साथ मुझ पर मेरे देश पर उछाली थी, उसे दोगुने वेग और दोगुने प्रहार के साथ उन्हीं के पाले में उछाल दिया। यही मैंने किया। जर्मनी मतलब वहीं नाजीवाद आप देखते हैं ना, हिटलर कैसी बर्बरता किया था। तो मन्नू भंडारी ने ताक दिया कि आपके देश में भी तो हिटलर जैसे नाजीवादियों ने कितनी हत्याएं की। ठीक इसी तरह एक दिन शाम को निहायत अनौपचारिक बातचीत के बीच किसी लेखिका ने मुझसे पूछा, किस देश की थी, किस देश की थी याद नहीं। मतलब ये कह रही हैं कि किसी लेखिका ने पूछा वह कौन से देश की थी, वह पता नहीं, याद नहीं इस टाइम। आप लिखती हैं पर उसे पढ़ता कौन होगा, यह उसने मन्नू भंडारी से पूछा, क्योंकि आपके यहाँ तो सब निरक्षर हैं। अच्छा, इलिटरेट शब्द का प्रयोग किया था उसने। मैं तो अवाक से उसका मुंह देखती रह गई। रात को खाने बैठे तो एक पूछने लगी, are you Baman, are you Baman, are you Baman, are you Baman. मेरे तो क्या, मेरे दुभाषियों के भी पल्ले नहीं पड़ रहा था उसका प्रश्न। पर उसने उनसे थोड़ी सी बातचीत के बाद उस, उसने जब मुझे बताया कि ये पूछ रही है कि आप ब्राह्मण हैं। अच्छा ब्राह्मण, आप ब्राह्मण हैं क्या, इस पर सचमुच हंस पड़ी। अरे यहाँ की स्त्रियाँ की स्थिति के बारे में पूछ लेती है, उनके लेखन, उनकी समस्याओं के बारे में कोई बात नहीं पूछी भी जा नहीं पूछी भी तो जाती। इन लोगों के दिमाग में हमारे यहाँ की जाति प्रथा बैठी है। यहाँ के पढ़े लिखे शहरी लोगों के शहरी लोगों को जिससे मुक्त हुए अरसा हो गया। खैर उससे इस बारे में काफ़ी बातें हुई और इस सिलसिले में मैंने यहाँ की स्थिति स्पष्ट भी कर दी। पर रात को मैं सोई तो एक ही प्रश्न मुझे कचोट रहा था, कि क्या यही छवि बनी हुई है हमारे देश की दूसरे देशों के बीच। ऐसा नहीं कि मैं सबसे देश <laughs> अपने देश की कमियों और खामियों से परिचित नहीं हूँ। बीस सालों में तो उसमें भयंकर रूप से इजाफा ही हुआ है। इसके बावजूद कुछ अच्छा पक्ष भी तो है हमारा, उसे क्यों नहीं उजा, उजागर किया जाता वहाँ? क्या करते हैं हमारे राजदूत और दूतावास? <laughs> क्यों बाहर के देश हमारे यहाँ के नकारात्मक पक्ष से ही परिचित होते हैं और उसे ही बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं? उनका मीडिया इस बात को लेकर कितना सक्रिय है, इस बात का उदाहरण तो दो तीन साल बाद फ्रैंकफर्ट में फ्रैंकफर्ट में मुझे खुद देखने को मिला। उस साल फ्रैंकफर्ट में भारतीय साहित्य को केंद्र में रखकर एक विशाल पुस्तक मेले का आयोजन किया गया था। वहाँ हर साल एक देश के साहित्य को केंद्र में रखकर इस तरह के पुस्तक मेलों का आयोजन किया जाता है। भारतीय भाषाओं के पच्चीस लेखकों को भी आमंत्रित किया गया था। हिंदी के आठ और बंगला के जो छह लेखक आमंत्रित थे उसमें महाश्वेता थी, जो बंगला के हैं। बंगला के हैं, हाँ, मतलब कि जंगल के दावेदार महाश्वेता जी का काफ़ी ज़्यादा फेमस है जंगल के दावेदार इनकी रचना। मैं उन्हें कलकत्ता से ही जानती थी, बहुत सम्मान है मेरे मन में उनके लिए, आदिवासियों के बीच की जाने वाले उनके काम के लिए। आदिवासियों की रचना है जंगल के दावेदार, नाम से भी लग रहा है। वहाँ किसी एक दिन कार्यक्रम में मीडिया के लिए तो हीरोइन बनी हुई थी। कारण बेहद निस्वार्थ भाव से निष्ठापूर्वक किया जाने वाला उनका काम नहीं, बल्कि अपन बल्कि अपनी एक कहानी को केंद्र में रखकर वे वहाँ बड़े नाटकीय ढंग से कुछ कुछ अभिनय की मुद्रा में भारतीय समाज की विकृतियों को पेश कर रही थी और सारे मीडिया का फोकस उन्हीं पे था। रात को खाने के समय मैंने उनसे कहा भी कि दीदी, आप अपने देश का केवल नकारात्मक पक्ष ही क्यों उजागर कर रही थी? तो वे एकदम भभक पड़ी, भभक उठी। क्यों, कुछ गलत कहा मैंने? नहीं आ, है ये सब दोष हमारे यहाँ। मैं भी जानती हूँ दीदी कि ये सब दोष है, विकृतियाँ हैं हमारे देश में, पर क्या कोई अच्छाई है ही नहीं हमारी संस्कृति में, हमारे समाज के बनावट में? यदि और यदि कुछ भी है तो उससे भी तो उजागर किया जाए कभी, खासकर दूसरे देशों के सामने। मैं नहीं जानती कि मेरी इस धारणा का कोई तर्कसंगत आधार भी था या या कि इस सब के पीछे उस समय उभर आई मेरी भावुकता भरी छिछोरी देश प्रेम की भावना मात्र ही थी। आज जब ठंडे दिमाग से उन सारी बातों पर सोचती हूँ तो लगता है कि निरक्षरता हो, जाति प्रथा हो, उनके सोच की सीमा तो हो सकती है, लेकिन उनकी ओर से आए ये आरोप बिल्कुल निराधार तो नहीं है। सारे साक्षरता अभियानों के बावजूद जिन पर पैसा भी कम नहीं बहाया गया, आज भी तीस पैंतीस प्रतिशत निरक्षर तो है ही। ये सरकारी आंकड़े हैं, असलियत शायद कुछ और भी हो। सामाजिक सुधार के सारे आंदोलन के बावजूद हम जाति प्रथा से कहाँ मुक्त हो पाए हैं? आज तो और नहीं मुक्त हो पाए हैं। राजनीति मुक्त ही नहीं होने देती, उसी पर चुनाव लड़ती है। बल्कि आज तो इसका विकटतम रूप देखने को मिल रहा है। क्या सही बात कही है, क्योंकि सारी राजनीति उसी से संचालित हो रही है। वास्तविकता शायद यह है कि इस विशाल देश में जितनी विविधता है उससे ये छोटे छोटे देश अपने पैमाने से नाप ही नहीं सकता। अगर यहाँ निरक्षर हैं तो साक्षर मेधावी बुद्धिजीवियों को भी कमी नहीं है। गाँव देहात के लोग यदि जाति प्रथा के दायरे में बंधे हैं तो इस दायरे को तोड़ इससे पूरी तरह मुक्त हुए लोगों की संख्या भी लगातार इजाफा कर रही है। अंतर्जातीय विवाहों की दिन पर दिन बढ़ती संख्या इसका प्रमाण है। मेरा आग्रह केवल इतना ही था कि हमें तो कम से कम अपने देश की छवि का एक संतुलित पक्ष रखना चाहिए। आज आश्चर्य की बात तो यह है कि पिछले आठ दस सालों में अनेक स्तरों पर देश की स्थितियाँ चाहे बद से बदतर हुई हों, बाहर के देशों में भारत की छवि में बहुत निखार आया है। आज यहाँ के सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, डॉक्टर और टेलीकम्युनिकेशंस में हुई तरक्की से धूम मचा रखी है बाहर के देशों में। इसके अतिरिक्त इस छवि निखार के राजनीतिक आर्थिक कारण भी कम नहीं है, पर उन सब का विश्लेषण करना मेरा क्षेत्र नहीं है। मैं तो केवल कुछ सालों में आए इस छवि निखार की बात भर कर रही हूँ। हाँ, जब फ्रैंकफर्ट, जो कि एक स्थान है विदेश में, फ्रैंकफर्ट का प्रसंग आ ही गया तो एक बात और ज़रूर लिखना चाहूँगी। पुस्तक मेले के लिए जब मुझे निमंत्रण मिला तो सचमुच मुझे आश्चर्य हुआ। कोलोन में तो चलिए महिला वाला मामला था, पर यहाँ अरे एक से एक दिग्गज लेखक धरे हुए थे, उनके रहते मैं पर बुलाया था तो मैं गई, और क्योंकि 25 लेखकों का साथ था तो इस बार न कोई डर था न हिचक। पर वहाँ जाते ही मैंने डॉक्टर लुत्से से यह बात पूछी ज़रूर। उन्होंने कहा, जब आप कोलोन आई थी तो आप जहाँ तहाँ और जब जब बोली हिंदी में ही बोली थी। वहाँ के मुख्य सम्मेलन में तो डॉक्टर लुत्से ने ही मेरी दुभाषिए की भूमिका अदा की थी। इसलिए आपको बुलाने का निर्णय तो तभी ले लिया गया था कि क्योंकि भारत से तो जब भी कभी लेखक आया अंग्रेजी झाड़ता ही आया। <laughs> जानकर राहत मिली कि जो हिंदी मुझे अंग्रेजीदा लोगों के बीच चुप्पी साधने पर मजबूर कर देती है, कम से कम यहाँ तो उसने मेरा भाव बढ़ा ही दिया। भाषा की बात आई तो एक प्रसंग का उल्लेख और करना चाहूँगी। कभी अपने कॉलेज मिरांडा हाउस में एक जापानी, मिरांडा हाउस कॉलेज दिल्ली वाला, एक जापानी लड़की हिंदी पढ़ने आई थी। तो हुआ क्या, मिचिको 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 पूछा जा सकता है कि कौन सी आत्मकथा, मतलब मन्नू भंडारी की आत्मकथा एक कहानी है अभी में मन्नू भंडारी ने जो बताया है कि जा कौन सी जापानी लड़की हिंदी सीखने आई थी, नाम दे देगा, मिचिको, लिचिको, फिचिको, कुछ भी दे देगा। मिचिको नकादा याद रखिए, मिचिको नकादा। क्लास में जाकर जब मैं उसे देखती तो मुझे लगता है जैसे उसने अपने चेहरे पर ब्लॉटिंग पेपर चिपका रखा है, जो भी बोलूँगी तुरंत सब सोख लेगी। <laughs> हिंदी सीखने की उसकी यह लगन, यह निष्ठा, यह मेहनत देखकर एक दिन मैंने उसे अलग से बुलाकर कहा कि देखो, मैं कॉलेज के बहुत पास रहती हूँ, तुम्हें कभी भी कुछ पूछना हो या किसी तरह की भी मदद की ज़रूरत हो तो तुम खुशी खुशी मेरे घर आ सकती हो। तुम इतनी दूर से हमारी भाषा सीखने आई हो तो हमारा भी फ़र्ज बनता है कि हम तुम्हारी अधिक से अधिक मदद करें। कुछ देर के लिए वह मेरा चेहरा देखती रही, फिर मेरी बात का जवाब देने के बजाय उसने बहुत धीरे धीरे वाक्यों को तोड़ तोड़ कर एक प्रश्न दागा।
आपके देश के लोग क्या अपनी भाषा नहीं बोलते हैं? अच्छा, ये मतलब कितना है कि हम लोग हिंदी हैं, हिंदुस्तानी हैं, भारतीय हैं, लेकिन बड़े समाज में जाते हैं तो अंग्रेजी झाड़ना नहीं भूलते हैं। तो मतलब ये कितने शॉकिंग वाली बात है। वो सोचे होंगे कि मतलब सुन सुन के सीख लेंगे, लेकिन अब बड़े बड़े समाज में अंग्रेजी ये सब झाड़ते होंगे। मैं छात्रावास में रहती हूँ, कॉलेज के बाद तो वहाँ मुझे एक भी शब्द हिंदी का नहीं सुनाई पड़ता। अच्छा, हॉस्टल में रहकर बंटी लिखने के दौरान मेरा भी यही अनुभव रहा था। ऐसे तो मुझे हिंदी सीखने में बहुत समय लग जाएगा, मतलब माहौल ही नहीं मिल रहा है हिंदी के देश में, हिंदी में माहौल नहीं। पर ऐसा क्यों है, लोग अपनी ही भाषा नहीं बोलते? एक क्षण को लगा जैसे यह प्रश्न नहीं, मेरे मुंह पर किसी ने तमाचा ही मारा है। तमाचा ही है। मेरे पास चाहे इस बात का कोई जवाब न हो, पर उसके लिए तो यह बात उसकी सोच और समझ से परे थी। अब उसे हिंदी की दुर्दशा के कारणों का विस्तृत ब्यौरा तो क्या समझाती, जैसे तैसे प्रसंग बदल कर बात को फिर उसकी मदद पर ला टिकाया। पर यह अनुत्तरित प्रश्न आज भी केवल ज्यों का त्यों ही नहीं, बल्कि इतने वर्षों में तो यह विकट से विकटतर हो गया है। है कोई इस प्रश्न का समाधान सिवाय इसके कि इस पर सोचना और कष्ट पाना ही छोड़ दिया जाए? जिस स्थिति को आप बदल नहीं सकते उसे सहज भाव से या फिर मजबूरी में स्वीकार कर लिया जाए। फिर भी कई बार यह भी सोचती हूँ कि मेरे इस कष्ट पाने के मूल में कहीं मेरी अपनी असमर्थता ही तो नहीं है। हो सकता है कि हो, पर क्या सचमुच यह बात कष्ट पाने की है? कष्ट पाने की है ही नहीं। तो एक तर्जमे पे तो यह चौदहवां भाग आपका समाप्त हुआ। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत। लेकिन हाँ, चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर भी करते रहिए। जय हिंद जय भारत।